हेलो दोस्तों सरोच केर्मी चैनल में आप सभी का स्वागत है आज में लेकर आए मूं गाजर की एकदम ऐसी नहीं देश्पी खाकर आपको मजा जाएगा तो फिर चली यह वीडियो फटाफासे शुरू कर लेते हैं गाजर की एकदम नहीं देश्पी बनाने के लिए मैंने आ पर गाजर लिए है आजकर बहुत सारे कलर की आने लग गई है अब कलर वाइस भी ले सकते हो और अभी इसे क्या करेंगे चीलेंगे हलका सब दबाव लगा कर चीलेंगे क्योंकि थोड़ी से मिट्टी कंट से रहते हैं वह नहीं होने जी इनमें मिट्टी फसी रहती है और आगे से पीछे से कट कर लेंगे और आप चाहो तो नाइप से कट कर सकते हो और ऐसे भी कट कर सकते हो और यह गाजर अपन कट कर लेंगे पहला तरीका है बोईल करने का इलक पर ने यह इडिली मेकर वाल लिया जिसमें खामन डोकला अगेर बनाते हैं इसमें पानी और टकन लगाकर आप इसे इस्टिम कर सकते हों दूसरा तरीका है एक आपन पानी का बड़तन लेंगे और ये गाजर इसमें एड़ करेंगे और इन्हें बोईल कर लेंगे इसमें नावक वगेरा कुछ भी एड़ने करना है बस नीचे से गेस ओन करके अपने इसे बोईल करें एक तरीका मैंने आपको ये बोईल करने के बता है और दूसरा वो तरीका आप दोनों तरीके से बोईल टोर इस्टिम कर सकते हों और अबकन मीचे से गेस बंद कर देंगे और अपनी ये गाजर ठंडी हो चुकिए आप जाओ तो में इसमें से तीस सकते हो और मैं यहां पर इसके बंज बना दूंगे, इनका पानी निकाल कर तो ऐसे अपने इनका पानी निकाल लेंगे यह और एक उप में ने दोद लिया जो आपको एक चमच सक्कर की आड़ करना है लेकिन मेटा दूद पीना कम पसंद इसलिए मैं थ्वर्धा यह इससे ही हुए अपने टेस्ट के ओकोडिंग थोड़ी सी कैंसर से बजाव करता है और और सरीर में खोन को बढ़ाता है दियों में ये गाजर आवी रही है तो आप इसे सुबह-सुबह गरम-गरम दूद बनाकर पी सकते हो गाजर का इसका टेस्ट आपको गाजर के हलोई जैसा लगेगा बहुत ही ज़्यादा टेस्ट लगेगा बच् इसके खास बात यह है कि इस दूद को आप सुबह भी पी सकते हो सुबह आप जब बच्चों को दूद देते हो तब आपने यह दे सकते हो अलग-अलग फ्लेवर के मैंने बहुत सारे दूद बना रखे हैं प्ले लिस्ट में जाके आप करके देख सकते हो यह दो तीन बार उबाल आ चुका है मैं नीचे से गेस बंद कर दूँगी और इस दूद को चानेंगे निए वही मैंने गिलास लिया है और इसमें अपने दूद डाल देंगे और से मैं थोड़े से और काजु बादाम पिस्ता एड़ कर दूँँ और हम इसमें इलाइची फ्लेवर डालना बूल गएती है आप इलाइची फ्लेवर भी डाल सकते हैं यह दिखें में ओपर से यहां पर इलाइची के दाने डाल चुकी हो है और काजु बादाम इसमें डालेंगे अगर आपको यह टेस्टी सा दूद पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा मैं सरो सन्मा मिंति हूँ एक इसी नी रेज़बी और एक नए टेस्ट के साथ